देखिए, आज के इस वीडियो में हम आपको stamp paper के पावर के बारे में बताएंगे। आगे हम आपको इसके यूज के बारे में बताएंगे कि आखिर stamp paper का यूज कहाँ किया जाता है और हमें इसका यूज कहाँ करना चाहिए। आगे हम आपको ये बताएंगे कि आप stamp paper असली है या नकली, आप उसे कैसे पहचान सकते हैं। आगे हम आपको ये बताएंगे कि stamp paper कितने प्रकार के होते हैं। आगे हम आपको ये बताएंगे कि हमें stamp paper को कहाँ से खरीदना चाहिए और हमें कहाँ से खरीदना नहीं चाहिए, दोनों बातें हम आपको बताएंगे। आगे हम आपको ये बताएंगे कि हमें किस केस में कितने रुपये का stamp paper का यूज करना चाहिए। तो तमाम सारी बातें बताएंगे, तो आप वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये समझते हैं कि आखिर stamp paper का power kya hota hai. तो देखिए, हम आपको ये बता दें कि stamp paper का इस्तेमाल लीगल डॉक्यूमेंट बनाने के रूप में किया जाता है, यानी कि इसका इस्तेमाल आप देखेंगे तो कोर्ट वगैरह में होता है। अगर हमें कहीं ज़मीन वगैरह को रजिस्ट्री कराने का होता है तो वहाँ पर इसका यूज होता है। कहीं पर मकान किराए पर लेना होता है तो इसका यूज किया जाता है। यानी कि एक तौर पर इसका पावर की बात करें तो एक सबूत के तौर पर इसे बनाया जाता है, जिसे हम लीगल डॉक्यूमेंट की तरह मानते हैं। इसका हम यूज जैसे कि देख सकते हैं, किराए वगैरह का ज़मीन लेना हो तो वहाँ पर करते हैं। आगे हम देखेंगे तो एफ ई डी पी बनवाने के यूज में हम करते हैं, Agreement बनाने के हम इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी कि उन सबों में हम इसका क्या करते हैं, यूज करते हैं। अगर ऐसे में मान के चलिए कभी ज़मीन रजिस्ट्री कराया था और साथ में क्या किया था कि आपने stamp paper भी बनवा रखा था, तो ऐसे में क्या होगा, सामने वाला व्यक्ति किसी भी तरीके से मुखर जाता है, यानी कि वो रजिस्ट्री का पेपर कहता है कि इनकार कर देता है, तो ऐसे में क्या कर सकते हैं, आप उसके प्रति लीगल एक्शन भी ले सकते हैं। मान के अब आगे ये समझते हैं कि आखिर stamp paper कितने प्रकार के होते हैं। तो stamp paper दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से stamp paper दो प्रकार के होते हैं वो समझिए। देखिए, stamp paper दो प्रकार के होते हैं, जिसमें कि पहला stamp paper होता है judicial stamp paper और दूसरा होता है non judicial stamp paper. जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा गया भी है। हमें क्या था कि judicial stamp paper का इमेज नहीं मिल रहा था, तो हम आपको judicial stamp paper का भी इमेज दिखाते हैं। देख सकते हैं ये जो है stamp paper वो है नॉन, मतलब यहाँ पर देख सकते हैं लिखा भी गया है non judicial stamp paper. और judicial stamp paper भी होता है और नॉन जुडिशियल, यानी दो प्रकार के होते हैं। Judicial stamp paper जो होता है उसका यूज कोर्ट में होता है, यानी कि कोर्ट के जो जज होते हैं वो करते हैं, किसी को फाइन वगैरह जब लगाते हैं तो वो करते हैं। और ये जो नॉन जुडिशियल जो होता है ये आम लोग करते हैं, जैसे कि आपको रजिस्ट्री का पेपर बनवाना है, घर पर मतलब किराए पर घर लेना है, ये सब में जैसे कि खेती भी कुछ लोग क्या करते हैं कि लीज पर लेके करते हैं, तो वहाँ पर ये सब का यूज करते हैं। जैसे कि Agreement बनवाना हो, एफ ई डी पी बनवाना हो, तो ये यहाँ पर हम एफ ई डी पी ये सब में हम किसका यूज करते हैं, तो नॉन जुडिशियल का यूज करते हैं। और जुडिशियल जो होता है उसका यूज कोर्ट में होता है, यानी कि जज करते हैं किसी को फाइन वगैरह लगाने के लिए। और हम आपको ये भी बता दें कि stamp paper का एक और प्रकार होता है, यानी कि क्या होता है कि अभी आप नेट से भी stamp paper निकलवा लेते हैं, उसे हम क्या कहते हैं कि e-stamp paper कहते हैं। यानी कि जो आप ऑनलाइन stamp paper निकलवाते हैं उसे हम लोग क्या करते हैं, e-stamp paper कहते हैं। वो भी दो प्रकार का होता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये कौन सा है, non judicial stamp paper. ऊपर में लिखा गया भी होगा, हम आपको जूम करके दिखाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी गया है कि non judicial stamp paper है। और यहाँ पर जो आप ऐसे ऑफलाइन जाकर के खरीदते हैं, आगे हम आपको बताएंगे कि कहाँ से इसे खरीदा जाता है। तो अगर आप ऑफलाइन जाकर के खरीदते हैं तो उसे हम डायरेक्ट stamp paper कहते हैं, और अगर हम ऑनलाइन निकालते हैं तो हम उसे e-stamp paper कहते हैं। तो अब ये समझिए कि इसका इस्तेमाल हम कब तक कर सकते हैं, यानी कि मान के चलिए कि आपने ज़मीन रजिस्ट्री के कारण क्या किया कि एक stamp paper खरीद करके लाएँ और वो मान के चलिए ज़मीन रजिस्ट्री मतलब कि नहीं हो पाया, यानी कि आपका आप खरीद करके लाएँ और आपका stamp paper यूज नहीं हुआ तो उसके बाद यानी कि खरीद करके लाए हैं आज, तो उसके कितने दिनों बाद तक आप इसका यूज कर सकते हैं। तो हम आपको ये बता दें कि इसका यूज आप कभी भी कर सकते हैं। यानी कि आप मान के चलिए आप क्या किए कि अभी जाकर के दुकान से खरीद कर लाए, यहाँ पर आपको हम आपको बता दें कि दुकान में नहीं मिलता है, कहाँ मिलता है हम आपको आगे बताएंगे। तो यहाँ पर मान के चलिए कि आपने खरीद करके लाए और वो उसका यूज नहीं कर पाए, तो इसका यूज आप भविष्य में कभी भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि इसका यूज आप कभी भी कर सकते हैं, इसके रिगार्डिंग कोई भी बात नहीं कहा गया है। आगे ये समझिए कि इसे हम वापस कब तक कर सकते हैं, यानी कि मान के चलिए कि आपने खरीद करके लाए और आप यूज नहीं कर पाए, किसी भी तरीके से यूज नहीं कर पाए, तो उसका आप वापस कब तक कर सकते हैं। तो आप छः महीने के अंदर में उसे वापस करेंगे तो यहाँ पर आपको पैसा मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ आपका दस परसेंट रुपये काट लिए जाएंगे। यानी कि मान के चलिए सौ रुपया का stamp paper था तो आपको नब्बे रुपये ही दिए जाएंगे, यानी कि आपका दस रुपया क्या किया जाएगा, काट लिया जाएगा। तो ये था पहला यहाँ पर कंडीशन है कि आप छः महीने के अंदर में जाकर के वापस करेंगे तो आपका वापस हो जाएगा, वरना वापस नहीं होगा। लेकिन आप इस, इसका जो इस्तेमाल है आप कभी भी कर सकते हैं, यानी कि खरीद करके लाए हैं तो आप इसका इस्तेमाल कभी भी कर सकते हैं। लेकिन आपको जब वापस करना है तो आपको वापस करने का जो समय होता है वो छः महीने के अंदर में जाकर के आपको वापस कर देना होता है, क्योंकि उस पर डेट वगैरह सब कुछ लिखा होता है कि आप कब जा करके खरीद करके लाए हैं। आगे हम आपको यही बता देते हैं कि आप जा करके कहाँ से खरीदेंगे। तो खरीदने के लिए आप कहीं से भी जा करके खरीद नहीं पाएंगे, क्योंकि ये कोर्ट वगैरह में ही मिलता है। यानी कि वहाँ पर जाएंगे, इसका एक क्या होता है कि गवर्नमेंट एक आदमी को बनाती है और वही क्या करता है कि इसे बेचता है, हर कोई के पास नहीं होता है। उसका एक लाइसेंस नंबर भी होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं उनका लाइसेंस नंबर भी है, और साथ ही इसका इस लाइसेंस नंबर के साथ साथ इसका पीछे जो इस stamp paper के पीछे इसका सारा चीज़ उनका लिखा होता है कि वो कहाँ पर रहते हैं और किसके मतलब वहाँ पर कहाँ पर रह करके वो बेचते हैं, तमाम सारी बातें लिखी होती है। कब जा करके आप खरीदेंगे वो भी यहाँ पर लिखा होता है। तो आप कहीं से भी जा करके नहीं खरीद पाएंगे। इसका जो सरकार का एक आदमी होता है वही बेचता है। आपको पास के मतलब हर स्टेट में कहीं ना कहीं ये बिकता जरूर है, यानी कि आपके पास में ही मिल जाएंगे, कहीं ना कहीं ये होता है। जैसे कि आपको ज़्यादातर कोर्ट वगैरह में ये देखने को मिलता है। आगे ये आप समझते हैं कि आप खरीद इसको खरीदते वक्त क्या क्या आप सावधानी बरतेंगे। सबसे पहला नंबर बात, अगर उस पर से सौ रुपया लिखा गया है तो आप उसे सौ रुपया ही देंगे। ऐसा नहीं अगर इस पर सौ रुपया लिखा है तो आप दो सौ रुपया दे देंगे। जितना इस पर रुपया लिखा होगा आप उतना ही रुपया देंगे, उससे आप ज़्यादा एक रुपया नहीं देंगे। दूसरा नंबर बात, ये कहीं से भी कटा फटा नहीं होना चाहिए, दाग धब्बा नहीं होना चाहिए। आप जरूर देखेंगे, इसका लाइसेंस नंबर भी देखेंगे, इसका चेक भी कर लेंगे, इसके पीछे सब कुछ अच्छे से होना चाहिए। देखिए अब हम ये समझते हैं कि किस काम के लिए कितने रुपये का stamp paper का यूज करना चाहिए। यानी कि आप देखेंगे तो stamp paper पर रुपया लिखा होता है, यानी कि पचास रुपया का है तो उस पर पचास रुपया लिखा होता है, सौ रुपये का है तो सौ रुपया लिखा होता है। ये जो रुपया है पचास रुपया अगर आप देते हैं stamp paper के बदले तो वो जो रुपया वो सरकार के पास जाता है। तो वही अब ये समझते हैं कि किस काम के लिए कितना का stamp paper का यूज करना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले नंबर पर आता है पचास रुपया, यानी कि अगर आप Affidavit बनवा रहे हैं तो यहाँ पर आपको पचास रुपये का stamp paper लगेगा। अगर आप वही यहाँ पर आपको पावर अप्रेंटिस बनवा रहे हैं तो आपको यहाँ पर सौ रुपया लगेगा। आगे अगर आप यहाँ पर आप किसी भी तरीके से Agreement बनवाते हैं, या चाहे वो किसी भी चीज़ का हो, Agreement के लिए आपको पाँच सौ रुपये का लगता है, यानी कि आपको पाँच सौ रुपये का stamp paper लगता है। आगे हम आपको ये बता दें कि अगर आप किसी भी तरीके से बिजनेस करते हैं, पार्टनरशिप में पैसा रुपया लगाए हैं, तो उसके लिए अगर आप पार्टनरशिप वगैरह के लिए आप करते हैं तो आपको दो हज़ार रुपये का stamp paper लगेगा। तो उम्मीद है कि ये सब बातें आपको समझ में आई होगी। तो मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।